गोरखनाथ मंदिर गोरखपुर में विजयादशमी का पर्व अश्विन शुक्ल दशमी संवत दो दिनांक 8 अक्टूबर मंगलवार को हर्षोल्लास के साथ मनाया जाएगा। विजयादशमी श्री गोरखनाथ मंदिर गोरखपुर का महत्वपूर्ण त्यौहार है। इस अवसर पर परंपरागत अनेक कार्यक्रम आयोजित होते हैं। गोरक्षपीठाधीश्वर की शोभा यात्रा विजयादशमी के दिन साय चार बजे गोरखनाथ मंदिर से निकाली जाएगी, जो अधियारी बाग स्थित मानसरोवर मंदिर रामलीला मैदान तक जाएगी। रामलीला मैदान में पहुंचकर सीएम व गोरक्षपीठाधीश्वर महंत योगी आदित्यनाथ मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम का राज तिलक करेंगे। यह जानकारी गोरखनाथ मंदिर के प्रधान पुजारी योगी कमलनाथ ने बताया कि 29 सितंबर को सायंकाल पाँच बजे कलश स्थापना, 5 अक्टूबर को महानिशा पूजा एवं हवन तथा दिनांक 7 अक्टूबर को महानवमी व्रत तथा 12 बजे कुमारी कन्या पूजन एवं भोज का आयोजन होगा। विजयादशमी के दिन गोरखनाथ मंदिर में प्रातःकाल नौ बजकर पच्चीस मिनट से श्रीनाथ जी का विशिष्ट पूजन गोरक्षपीठाधीश्वर महंत योगी आदित्यनाथ द्वारा किया जाएगा। इसके बाद तिलक उत्सव का कार्यक्रम दोपहर एक बजे से तीन बजे तक चलेगा तथा चार बजे से गोरक्षपीठाधीश्वर महंत योगी आदित्यनाथ महाराज मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश के सानिध्य में शोभा यात्रा निकलेगी। शोभा यात्रा गोरखनाथ मंदिर से निकलकर अधियारी बाग स्थित मानसरोवर शिव मंदिर पहुंचेगी, जहां पर गोरक्षपीठाधीश्वर द्वारा रुद्रा अभिषेक तथा अन्य देव विग्रहों के पूजन होगा। इसके बाद शोभा यात्रा रामलीला मैदान तक जाएगी, जहां मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम का राजतिलक का कार्यक्रम तथा उपस्थित जन समुदाय को मुख्यमंत्री गोरक्षपीठाधीश्वर महंत योगी आदित्यनाथ का आशीर्वचन होगा। तत्पश्चात शोभा यात्रा पुराना गोरखपुर होते हुए वापस गोरखनाथ मंदिर आएगी और सायंकाल सात बजे सहभोज का आयोजन होगा।